Hello friends, welcome back to Mera Template. दोस्तों, जैसे आप सभी ने थंबनेल में देखा कि 1000 डाउनलोड्स के play store पे कितने अमाउंट मिलते हैं, कितना पैसा मिलता है, वो कितना आपके गूगल एडवर्ड में अमाउंट बनता है, ठीक है। तो दोस्तों, आप सभी के अंदर जो कन्फ्यूज़न रहता है थोड़ा मैं इसे दूर कर देता हूँ आज, ठीक है। कभी भी डाउनलोड्स के पैसे नहीं मिलते हैं, हालांकि मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया है पहले भी, लेकिन थोड़ा आज इसको ब्रीफ में समझेंगे, ठीक है, कि play store पे अगर आपके 1000 डाउनलोड्स हैं तो कितना पैसा आपका बनता है अगर आपने इसको मोनेटाइज रखा है तो, ठीक है। सबसे पहली बात तो अगर आपके एप्लीकेशन पे 1000 download है तो नहीं बनेगा, आपका रेवेन्यू जनरेट नहीं होगा। क्योंकि मैं बताता हूँ मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूँ। अब लोगों के अंदर ये भी कंफ्यूजन है, मैंने बोल दिया था लास्ट वीडियो में कि इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था और उसमें मैंने बोला था कि 1000 डाउनलोड्स के लगभग आपका 4 से 5 डॉलर का रेवेन्यू जनरेट हो जाता है। तो लोगों के अंदर ना दो कन्फ्यूजन है। फर्स्ट कि download होने पे ही रेवेन्यू जनरेट हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है, यूजर्स एक्टिव रखने पड़ते हैं। सेकंड, जो आपका मतलब आपने ये बोला था कि 1000 डाउनलोड्स पे ही क्या सिर्फ हमको रेवेन्यू बनेगा, क्या हमारे हंड्रेड्स download रहेंगे तो क्या हमारा रेवेन्यू नहीं बनेगा? मतलब एक क्वेश्चन रहता है आपका कि क्या सिर्फ 1000 download होगा तभी हमारा रेवेन्यू बनेगा, अगर हमारा सिर्फ 100 download है तो क्या हमारा रेवेन्यू नहीं बनेगा? ये आपका क्वेश्चन था। तो मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, रेवेन्यू डाउनलोड्स पे नहीं बनता है। अगर आपने अपने एप्लीकेशन को मोनेटाइज किया है, अगर आप अपने एप्लीकेशन से पैसा कमाना चाहते हैं तो डाउनलोड्स पे नहीं, डाउनलोड्स पे पैसा नहीं बनता है, वो यूज़र्स पे बनता है, एक्टिव यूज़र्स पे। अब होता क्या है कि आपको भी पता है, मैंने लास्ट टाइम एग्जांपल दिया था कि जिनके एक ला-, वन लाख यूज़र्स हैं, ठीक है, और जिस बंदे का सिर्फ दस हज़ार डाउनलोड्स हैं, अभी एक बंदे के 1 लाख download है, दूसरे बंदे के सिर्फ दस हज़ार डाउनलोड्स है, और जिसका 1 लाख download है उसके सिर्फ पाँच हज़ार एक्टिव है, और जिसका दस हज़ार download है उसके एट थाउजेंड एक्टिव है। तो दोनों में से अर्निंग कौन करेगा ज़्यादा, 1 लाख वाला या टेन थाउजेंड वाला? ऑब्वियसली टेन थाउजेंड वाला, क्योंकि इसके एक्टिव एट थाउजेंड है, ठीक है। और जिसका 1 लाख download है सिर्फ उसके download, मतलब वो अलग सिर्फ दिख रहा है कि वो डाउनलोड्स है, बट उसमें अर्निंग उतनी नहीं है क्योंकि उसके फाइव थाउजेंड ही सिर्फ एक्टिव यूजर है। तो वो ये जो टेन थाउजेंड वाला है ये ज़्यादा अर्निंग करेगा, ठीक है। तो लोगों का जो क्वेश्चन था, जो मैंने आपको बताया कि अर्निंग अभी अ, मतलब, अ, किस बेस पे होती है और किस तरह से डिसाइड किया जाता है, ऐसा कुछ नहीं रहता। मैं थोड़ा आपको ब्रीफ में समझाता हूँ, समझ के चलिए कि आपके एप्लीकेशन पे वन थाउजेंड डाउनलोड्स हैं और उस पर सिर्फ फाइव हंड्रेड एक्टिव हैं, ठीक है। तो आपका लमसम जो रेवेन्यू है, अ, कुछ थ्री डॉलर फाइव डॉलर के बीच में बन जाता है, ठीक है। लेकिन अब इसको भी थोड़ा मैं अच्छे से ब्रीफ में समझाता हूँ, क्योंकि हुआ अभी ये मेरे साथ कि, अ, मतलब कुछ लोगों के डाउनलोड्स हुए, वन थाउजेंड डाउनलोड्स हुए, उनमें अभी भी छः, छः सौ सात सौ एक्टिव हैं उनके एप्लीकेशन पे, still they are earning one to two dollar, because मतलब वो अभी भी, अ, छः सौ सात सौ एक्टिव होने पे भी दो से तीन डॉलर ही मुश्किल से कमा पा रहे हैं, जबकि मैंने बोला था कि five to ten dollar earning हो जाती है। हाँ बिल्कुल मैंने सही कहा था, लेकिन आप कम क्यों अर्निंग करते हैं इसके पीछे का रीज़न बता देता हूँ मैं आपको, ठीक है। कम अर्निंग करने के पीछे दो तीन चीज़ें डिपेंड करती हैं। एक तो आपका एप्लीकेशन किस कैटेगरी का है, आपका एप्लीकेशन किस जगह यूज़ हो रहा है, कौन से स्टेट में यूज़ हो रहा है, आ, कौन से आपके यूज़र्स वैसे हैं, मतलब आपके यूज़र्स कौन से हैं, ठीक है। मतलब जो आपके यूज़र्स है कहीं ऐसा तो नहीं कि वो सिर्फ आ, मतलब म्यूज़िक के म्यूज़िक एंड यूट्यूब ही बस वॉच करते हैं, तो वहाँ पे आपको उनको ऐड कम दिखाए, मतलब जो कम सीपीसी वाला ऐड होता है वो दिखाया जाता है। देखिए भले ही आपके 500 ही क्यों ना एक्टिव यूज़र हो, उसमें भी फ़र्क। अब ये ए, एक बंदे के पास, अब जैसे मेरे दो क्लाइंट हैं, ठीक है, एक बंदे के पास 1000 download है, दूसरे बंदे के पास भी 1000 download है, इसके पास 500 एक्टिव है, उसके पास भी 500 एक्टिव है, ठीक है, लेकिन ये बंदा सिर्फ 2 से 3 डॉलर कमा रहा है, वो 500 ही एक्टिव है तब भी, भी वो कम से कम 8 से 9 डॉलर कमा ले रहा है, ठीक है। क्यों? दोनों में फ़र्क इसलिए क्योंकि इस बंदे का कैटेगरी जो है एप्लीकेशन का, वो कैटेगरी मतलब चलो अगर ठीक है इस बंदे का भी कैटेगरी सेम है और इस बंदे का भी कैटेगरी अगर सेम है, मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, तो जो ये बंदा है ये कम क्यों अर्निंग कर रहा है, क्योंकि जो इसका ऑडियंस है उनके पास हाई सीपीसी वाला ऐड नहीं पहुंच रहा है, क्योंकि इसने क्या किया, मतलब इसके जो यूजर्स है, इस, इस बंदे के जो एप्लीकेशन के यूजर्स हैं, वो यूजर्स सिर्फ म्यूजिक या फिर यूट्यूब पे वीडियोस वॉच करते होंगे तो कम सीपीसी का ऐड आता होगा। लेकिन इस बंदे के जो यूजर्स हैं ये वीडियो थोड़े एजुकेशनल टाइप डाल रहा है, थोड़े टेक से रिलेटेड डाल रहा है, सेम एप्लीकेशन में यूजर 500 है और स्टेट भी समझो सेम है, लेकिन इसका जो वीडियो डालना है, जो कंटेंट है इसका, वो एजुकेशन टाइप का है, टेक टाइप का है, यानी कि इस पर हाई सीपीसी वाले ऐड आ रहे हैं, तो ये आठ डॉलर तक भी कमा सकता है 500 एक्टिव में। लेकिन ये वाला जो बंदा है, जो आप जो फर्स्ट जिसके पास 500 एक्टिव है, लेकिन इसके जो यूजर्स हैं वो सिर्फ म्यूजिक और वीडियोस देखते हैं, तो इसकी अर्निंग कम होगी क्योंकि इसके यूजर्स उस हिसाब से नहीं है, तो इसके, इसके पास कम सीपीसी वाले ऐड जाएंगे, ठीक है। तो यही दोनों में फ़र्क रहता है। तो आप लोग हमेशा कंफ्यूज रहते हो कि क्यों मतलब दूसरे ज़्यादा अर्निंग कर रहे हैं, हम कम अर्निंग कर रहे हैं, जबकि सेम यूजर्स हैं, सेम डाउनलोड्स हैं। तो यही मेन कंफ्यूजन रहता है कि हाई सीपीसी वाले ऐड एजुकेशनल वाले जो ऐप रहते हैं, या फिर कह लीजिए कि टेक वाले एप्लीकेशंस जो रहते हैं, से, सेल्स वाले जो एप्लीकेशंस रहते हैं, वहाँ पे ज़्यादा होता है अर्निंग, ठीक है। और ये भी डिपेंड करता है कि किस स्टेट में आपका एप्लीकेशन यूज़र है। स्टेट मतलब स्टेट या फिर कंट्री ले लीजिए, अगर आपका इंडिया में ज़्यादा यूज़ हो रहा है तो ऑब्वियसली कम सीपीसी वाले ऐड कभी भी आएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा eight zero point zero point zero eight जाएगा या फिर जीरो पॉइंट जीरो टेन तक जाएगा। स्टार्टिंग तो जीरो पॉइंट जीरो वन से ही होती है, ठीक है। तो ये इंडिया में कम यूज़ होगा। अब मेरे एक दो क्लाइंट हैं जो दुबई के हैं, कुछ पाकिस्तान के हैं, ठीक है, तो उनका अर्निंग ज़्यादा होता है, मैंने खुद देखा है, मैं नेक्स्ट वीडियो में प्रूफ भी आपको दिखाऊंगा। उनकी अर्निंग ज़्यादा इसलिए होती है क्योंकि उनके जो यूज़र है, अभी एक मेरा क्लाइंट है वो दुबई का है, ठीक है, तो उसने हमसे एप्लीकेशन बनाया था, एजुकेशनल एप्लीकेशन, उसके सिर्फ वन थाउजेंड ही एक्टिव यूज़र है, लेकिन वो बंदा फिर भी आज मतलब डाउनलोड्स फाइव थाउजेंड है, वन थाउजेंड एक्टिव है उसके यूज़र, तो भी वो आज टेन टू ट्वेंटी डॉलर तक के बीच में अर्निंग कर लेता है, क्योंकि वो दुबई में उसके एप्लीकेशन यूजर्स हैं जो उसने एप्लीकेशन हमसे बनवाया, ठीक है। तो कंट्री भी बड़ा डिपेंड करता है। ये मैंने वीडियो जो है इसलिए बनाया ताकि आप लोग को ऐड को लेकर बड़ी कंफ्यूजन रहती है, अर्निंग को लेके बहुत कंफ्यूजन रहती है आपको कि कितना कमाएंगे कितना कमाएंगे। तो ठीक है, आप कमाओगे, इट्स ओके, बट कभी भी अपने एप्लीकेशन पे एक्टिव यूजर्स को ज़्यादा से ज़्यादा लाने की कोशिश करो और अपने एप्लीकेशन का जो कैटेगरी है वो बेस्ट चूज़ करो, बिकॉज कैटेगरी ही डिपेंड करता है कि आपका जो भविष्य है आपके एप्लीकेशन का या फिर आपका फ्यूचर, क्योंकि अर्निंग तो आप करने वाले हो, तो वो क्या है, ठीक है। क्योंकि जब तक आप अपने एप्लीकेशन का बेस्ट कैटेगरी चूज़ नहीं करते, एक बेस्ट ऑडियंस को टारगेट नहीं करते, तब तक आप उसमें अच्छी अर्निंग नहीं कर पाओगे। ठीक है दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।